Ancient OS 7.1 का एक लेटेस्ट अपडेट हमारे Poco M2 Pro और बाकी Miatoll डिवाइसेज के लिए आ चुका है एक दो दिन पहले और इसे मैं जब से डाल के चेक कर रहा था। तो चलिए आज के वीडियो में हम चेकआउट करते हैं 7.1 में हमें क्या कुछ नया इंटरेस्टिंग डिफरेंट देखने को मिलता है और रियली में ये एक ह्यूज कस्टमाइजेशन प्रोवाइड करने वाला आपका है जो रोम होने वाला है। और ये मेरा one of the best ROM भी है क्योंकि मैं स्टिल इसे दो महीने से अपने वन प्लस नाइन प्रो के अंदर यूज कर रहा हूँ और गेमिंग करता हूँ। तो क्या है वो ऐसे ही यहाँ पे भी चीज़ें देखने को मिलती है नहीं, चलिए आज के वीडियो में इसे ही चेकआउट करते हैं। वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक करिएगा और चैनल पर नए तो प्लीज़ दोनों चैनल को करें सब्सक्राइब ताकि ऐसे इंटरेस्टिंग अपडेट आपको रेगुलर मिलते रहे दोनों चैनल से। यहाँ पे मैं डिफरेंट वॉलपेपर यूज कर रहा हूँ, आपको ज़रूरत है तो टेलीग्राम से निकाल लेना, मैं एक दो दिनों के अंदर ही डाल दूंगा या फिर इस वीडियो से पहले ही चला जाएगा। यहाँ पे आप देखोगे क्यू एस को थोड़ा सा मैंने मॉडिफाइड कर रखा है, जहाँ पे आपको बैटरी, वाईफाई, टाइमिंग वगैरह और क्यू एस का लुक डिफरेंट आपको देखने को मिल रहा होगा। और यहाँ पे एनिमेशन भी आपको थोड़ा डिफरेंट है और जब भी पॉपअप आता है पूरा बैकग्राउंड आपका जो डार्क हो जाता है, आपको दिखाई भी नहीं दे रहा होगा, बट मुझे बैकग्राउंड में हल्का हल्का यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि क्या कुछ कहाँ कहाँ पे है जो लिखा गया है। साथ ही साथ यहाँ पे एडवांटेज आपको मिलता है लाइका कैमरे का, जो कि मुझे बहुत अच्छा लगा कि यहाँ पे इसे बाय डिफ़ॉल्ट रखा गया है, जो कि आपका प्रॉपर काम करेगा। इसके बाद यहाँ पे नीचे की आते हैं तो आपको देखने को मिल जाता है सेटिंग, जहाँ पे अबाउट के लुक को मैंने Oxygen OS के जैसा कर रखा है, जो कि देखने में काफ़ी सही लगता है। जहाँ पे आप देखो 7.1 इसका वर्जन है, Poco M2 Pro जो मैं यूज कर रहा हूँ। यहाँ पे मेमोरी एक्सटेंशन में आपको 4+2 दिखाई दे रहा है, बट एक्चुअली में ये Oxygen OS के लुक में है ना, इसलिए यहाँ पे लुक को कंटिन्यू रखने के लिए 2 प्लस रखा गया है। बट एक्चुअली में रोम के साथ जो आपका डिफॉल्ट स्टोरेज रहेगा वही देखने को मिलेगा, रैम वगैरह वो यहाँ पे एक्सपेंड नहीं होता। हमारे मेंटेनर का नेम देखने को मिल जाता है, यहाँ पे स्टोरेज आप देख सकते हो लिंक किया हुआ है, जो कि देखने में हमारा सही लगता है। और ये हमारा भाई इसका एनसेंट है, जो कि ब्राउजर पे लेके जाता है सीधा का सीधा। और ऊपर देखो कि यहाँ पे आपको डुअल स्टेटस बार दिखाई दे रहा होगा, जहाँ पे क्लॉक का फॉर्मेट थोड़ा डिफरेंट है, तो ये चीज़ें भी आप यहाँ पे कस्टमाइज कर सकते हो। सिस्टम के अंदर आपको ज़्यादा कुछ देखने को नहीं मिलता सिवाय मल्टीपल यूजर अकाउंट के और रिसेट वगैरह के। बाकी यहाँ पे आपको मिलता है सिक्योरिटी, जहाँ पे face unlock, fingerprint, apps lock मिल जाएगा, स्क्रैम्बल लेआउट भी मिलेगा और यहाँ पे डिवाइस आपका इनक्रिप्टेड है जो रहता है। अनदर यहाँ पे वॉलपेपर एंड स्टाइल के अंदर आ जाता है, जो कि आपका ग्रिड का ऑप्शन है। बाकी यहाँ पे डिफॉल्ट ये वॉलपेपर आता है, बाकी आप चाहो तो डिफरेंट रख सकते हो, जैसे कि मैंने यहाँ पे कर रखा है। डिस्प्ले के अंदर आपको ऑटो ब्राइटनेस मिलता है, जो कि प्रॉपर काम करता है, और वन सूट ऑटो ब्राइटनेस भी दिया गया है। लाइव डिस्प्ले के अंदर आपको पिक्चर का ऑप्शन मिल जाता है, जो कि मुझे उतना इफेक्टिव है जो नहीं लगा जितना कि भाई एक्चुअली में होना चाहिए, जबकि यहाँ पे कलर का ऑप्शन आपका है जो प्रॉपर काम करता है। बाकी टाइम आउट है और यहाँ पे आपको डार्क मोड के अंदर देखने को मिलता है प्योर ब्लैक का ऑप्शन, जो कि आपका वर्किंग रहने वाला है। नाइट लाइट है, ऑटो रोटेशन वगैरह है, tap to wake up, full screen app और डिस्प्ले कटआउट भी आपको देखने को मिलेगा। अनदर यहाँ पे साउंड का प्रोफाइल, जहाँ पे आपको देखने को मिलता है पर है वॉल्यूम कंट्रोल और बाकी अदर ऑप्शंस वगैरह जो कि आप यूज कर सकते हो।
जितना मैंने यूज़ किया बैटरी मुझे ओवरऑल काफ़ी सही लगा है। बाकी smart charging, battery optimization, sleep mode वगैरह, कितना पावर है, कितना सप्लाई दे रहा है, कितना बचा हुआ है, टेम्परेचर वगैरह, ये सारी चीज़ आपको यहाँ पे मिलती है। उसके बाद यहाँ पे इसका ह्यूज कस्टमाइजेशन, जहाँ पे बहुत सारी चीज़ें दी गई है और मैक्सिमम चीज़ों को मैं बता दूंगा और दिखा दूंगा, क्योंकि हर एक सेटिंग को अगर मैं एक्सप्लेन करूँ ना तो वीडियो काफ़ी लॉन्गर हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे बहुत कुछ है देखने को। ये आपका नॉर्मल सा गेम स्पेस, यहाँ से आप हायर एफपीएस अनलॉक कर सकते हो, 90 एफपीएस वगैरह, और फोटो यहाँ पे भाई अनलिमिटेड आपका जो हो जाएगा। अक्सर लोग कहते हैं भाई 90 एफपीएस अनलॉक हो जाता है, यार 90 एफपीएस काम करेगा, बेवकूफ़ बनाता है। तो भाई ये सेटिंग 90 एफपीएस अनलॉक कर देता है और आपका प्रोसेसर जितना कैपेबल है ना उससे कुछ हद तक ज़्यादा एफपीएस आपको जो देता है। ऐसा थोड़ी ना है कि भाई ये आपका भाई 30 एफपीएस देने वाला फ़ोन है और आपको 90 पे पहुंचा देगा, ऐसा नहीं है। ये 30 है तो 40, 50, 60, 30 ऐसे करके अपर और डाउन आपका एफपीएस होते रहेगा, जो कि काफ़ी सही रहता है गेमिंग में डिफॉल्ट सेटिंग से। तो ये चीज़ आपको देखने को मिलती है। बाकी यहाँ पे आपको मिलता है जो कि गूगल सर्विस, पैरेलल ऐप्स, जहाँ पे दो एप्लीकेशन वगैरह क्लोन कर सकते हो, यूज कर सकते हो। वेदर का ऑप्शन है, वैक ऑन प्लग का, सिग्नेचर स्पूफिंग का, और यहाँ पे फाइल ट्रांसफर के लिए आप परमानेंट डीसी सेट कर लो ताकि बार बार पीसी में लगाओ तो सिलेक्ट ना करना पड़े। रेडियो इन्फो भी आपको यहाँ पे मिल जाएगा। बाकी यहाँ पे आपको जो भाई जब भी आप हेडफोन डालोगे म्यूजिक प्लेयर ऑन होना चाहिए नहीं, ये सेट कर सकते हो। जूम इफेक्ट आपको मिल जाता है जो कि काफ़ी सही है। अनदर आता है नेविगेशन बार, जहाँ पे प्लस म्यूजिक इक्वाइजर का आपको ऑप्शन मिल जाएगा। नेव बार के अलग अलग लुक दिए गए हैं, यहाँ पे इन्वर्ट कर सकते हो लेआउट्स वगैरह को। बैक जेस्चर एनिमेशन आपको मिल जाएगा। जेस्चर के अंदर ए ओ एस पी एनिमेशन आपको मिलता है। यहाँ पे आपको क्विक एनिमेशन, सिस्टम नेव बार और बाकी वही कॉमन ऑप्शन मिलेंगे। बाकी यहाँ पे ट्रिपल फिंगर प्रिंट का आपको स्क्रीनशॉट, यहाँ पे स्लिप के ऑप्शन आपको मिल जाते हैं, हैप्टिक का ऑप्शन दिया गया है और hide I M E button space advance का ऑप्शन भी है यहाँ पे, जो कि जेस्चर के लॉन्ग स्वाइप पे रहता है, जहाँ पे कई सारे एक्शन आप सेट कर सकते हो। बाकी यहाँ पे आपको देखने को मिलता है टच जेस्चर्स वगैरह जो कि हैप्टिक के हैं। अनदर यहाँ पे आपको मिलता है पावर मेनू, जहाँ पे पावर मेनू में कई सारे ऑप्शन आप चाहो तो रख सकते हो। एनिमेशन में थोड़ा बहुत चेंजिंग कर दो जिसकी वजह से आपको एनिमेशन काफ़ी अच्छा लगे इधर उधर, वो चीज़ यहाँ पे मिलेगी। बैटरी के अंदर स्मार्ट पिक्सल जो कि बैटरी सेविंग में हेल्प करता है, बस उतना ज़्यादा नहीं है। वेकअप ब्लॉकर, सेंसर ब्लॉकर, यहाँ पे किल बैकग्राउंड ऐप्स वगैरह, यहाँ पे बैटरी बार when charging वगैरह आपको मिल जाता है और कलर वगैरह भी आपको मिलता है बैटरी परसेंटेज के लिए। नोटिफिकेशन से रिलेटेड आपको कलर नोटिफिकेशन, उसके काउंटर वगैरह, नॉइजी नोटिफिकेशन वगैरह है, मटेरियल डिम बटन वगैरह है। यहाँ पे कुछ चीज़ों का आप कलर कर सकते हो, बैकग्राउंड का, टेक्स्ट वगैरह का। यहाँ पे ब्लर मीडिया वगैरह भी आप कर सकते हो नोटिफिकेशन के लिए। रीट्रैकर के ऑप्शन आपको मिल जाते हैं। ऑलवेज ऑन में आप कलर डाल सकते हो और उसे ऑन ऑफ भी कर सकते हो। और इसका भाई जो लेंथ वगैरह है वो भी आप चीज़ें हैं जो यहाँ पे कंट्रोल कर सकते हो। कॉलिंग से रिलेटेड आपको वाइब्रेट मिल जाता है। बाकी यहाँ पे आपको मिल जाता है फ्लैश लाइट और इग्नोर डी एंड डी और रीसेट का ऑप्शन। अनदर यहाँ पे आपको मिलता है क्विक सेटिंग, जहाँ पे ब्राइटनेस से रिलेटेड ऑप्शन है, डेटा यूजेज का ऑप्शन है, फुटर अलर्ट वगैरह है, बैटरी एस्टिमेट वगैरह है, क्यूएस के लेआउट का आप छोटा बड़ा कर सकते हो, कॉम्पैक्ट वगैरह। यहाँ पे बैकग्राउंड चेंज कर सकते हो, क्यूएस पैनल बैकग्राउंड का ऑप्शन आपको मिल जाता है जो कि स्टाइल 1 है।
आप यहाँ पे चेंज करोगे तो आपको दिखाई देगा, जो कि आप देखोगे अब कुछ इस तरीके से यहाँ पे दिखाई देता है थ्री के ऊपर। अगर मैं यहाँ पे डिफ़ॉल्ट आता हूँ तो डिफ़ॉल्ट थोड़ा ट्रांसपेरेंट हो जाता है, जहाँ पे पीछे की चीज़ें भी आपको विजुअल रहती है, तो वो चीज़ आप यहाँ पे जो चेंज कर सकते हो। और यहाँ पे आप वॉलपेपर के हिसाब से भी जो कलर को चाहो तो रख सकते हो। बट यहाँ पे जो डिफ़ॉल्ट स्टाइल वन है ना, मुझे वो थोड़ा बेटर लगा, लेकिन आप अपने मर्जी के हिसाब से करो। और यहाँ पे कलर भी आप चाहो तो मैनुअली चेंज कर पाओगे। तो हर एक चीज़ से रिलेटेड कलर के ऑप्शन मिल जाते हैं। यहाँ पे ब्राइटनेस का है, यहाँ पे टच का है, यहाँ पे इंटेंसिटी वगैरह है जो कि ब्लर से रिलेटेड है। उसके बाद यहाँ पे ऑटो ब्राइटनेस का ऑप्शन मिल जाते हैं और वॉल्यूम स्लाइडर के भी ऑप्शन दिए गए हैं कई सारे, जो कि आप जैसा चाहो वैसा है जो वॉल्यूम स्लाइडर आप यहाँ पे पिक कर सकते हो, रख सकते हो, कुछ इस तरीके से। तो ये सारे ऑप्शन आपको मिलते हैं क्विक के अंदर। और लॉक के अंदर आपको मिल जाता है वही लॉक से रिलेटेड क्लॉक फॉर्मेट्स वगैरह, जो कि आप यहाँ से जो चेंज कर सकते हो, कैसा रखना है कैसा नहीं, जो कि आपको लॉक स्क्रीन पे जो नज़र आएगा। तो आप देखो क्लॉक इधर जा चुका है, तो इस तरीके से आप यहाँ पे मॉडिफाइड कर सकते हो। बाकी हाइड स्टेटस बार वगैरह मिलेगा, फिंगरप्रिंट नोटिफिकेशन, वाइब्रेट एरर वगैरह आपको मिल जाते हैं। अनदर यहाँ पे मीडिया कवर आर्ट आपको देखने को मिलेगा। और फिर से बैक आते हैं तो आता है स्टेटस बार, जहाँ पे ट्यूनर का ऑप्शन है, यहाँ पे स्टेटस बार लैरिक के ऑप्शन आपको मिल जाते हैं, लोगो का ऑप्शन है, बैटरी और बाकी अदर आइकन को आप यहाँ पे ऑन एंड ऑफ वगैरह कर सकते हो, जो कि नॉर्मल कॉमन होते हैं। ट्रैफिक इंडक्टर, बैटरी का A M P M second वगैरह इनेबल करना, क्लॉक के बैकग्राउंड जहाँ पे आप कलर कर सकते हो, बैकग्राउंड वगैरह चेंज कर सकते हो। यहाँ पे आपको मिलता है हर एक आइकन को छोटा बड़ा करने का, जैसे ये सिग्नल हो गया, वाईफाई हो गया, उसके बाद आपका बैटरी आइकन वगैरह, वो चीज़ आप यहाँ पे कंट्रोल कर पाओगे। अनदर आता है एड ऑन, जहाँ पे काफ़ी कुछ चीज़ें चेंज करने के लिए आपको मिलती है, जैसे कि यहाँ पे क्लॉक फॉर्मेट आपको चेंज करने का मिल जाता है, लेफ्ट राइट या मिडिल में रखना है, स्टाइल कैसा होना चाहिए, हेडर इमेज आपको रखना है या नहीं, ये सारी चीज़ आप यहाँ पे कर सकते हो। तो आप देखो क्लॉक काफ़ी छोटा हो चुका है, जो कि पहले काफ़ी बड़ा दिखाई दे रहा था। तो यहाँ पे आप चेंज करो, फिर से आपको डिफरेंट है जो लुक दिखाई देगा क्लॉक का, अब इस साइड आ चुका है। अब आप देखो फिर से वहीं पे है, यहाँ पे आप देखो अब बीच में आ चुका है। तो इस तरीके से आप चीज़ें जो बदल सकते हो। उसके बाद पैडिंग को कंट्रोल कर सकते हो, आई ओ एस रखना है या फिर डिफरेंट रखना है या फिर डिफॉल्ट रखना है। उसके बाद उसके हाइट को भी आप कंट्रोल कर सकते हो, जो कि स्टेटस बार में आपको देखने को मिलता है। इसके बाद यहाँ पे आपको मिलता है जो कि थीम का ऑप्शन है, जहाँ पे आप डार्क मोड वगैरह इनेबल कर सकते हो और प्योर ब्लैक वगैरह। यहाँ पे स्टाइल अलग अलग दिए गए हैं जो कि आप चेंज कर सकते हो अपने क्यू एस का। सेटिंग का लेआउट कैसा होना चाहिए, वन you आई या फिर डिफॉल्ट या फिर डिफरेंट, वो चीज़ आप कंट्रोल कर सकते हो। और यहाँ पे आप देखो लुक अब चेंज हो चुका है। डुअल टून का ऑप्शन आपको मिल जाता है। यहाँ पे आपको कार्ड व्यू के ऑप्शन मिलते हैं, जो कि आप ये सारे ऑप्शन देख रहे हो लेआउट्स वगैरह, ये एनिसिएंट का है, ये आपका होम पेज का है और ये प्रीफर का है। तो होम पेज आपने देखा कुछ इस तरीके से था। तो ये चीज़ें आप यहाँ पे जो बदल सकते हो, जो कि आपको यहाँ पे बदलाव होता हुआ नजर आएगा। और यहाँ पे आप इसे चेंज करोगे ना तो इस तरीके से लाइनिंग आ जाएगी। मैं आपको दिखाता हूँ बैक होके। तो यहाँ पे आप देखो इसमें बदलाव दिखाई दिया ना इंस्टेंट। तो ये सारी चीज़ें आप यहाँ पे सेटिंग में जाके बदल सकते हो। और जो भी आपको लुक चाहिए, जिस टाइप का लुक चाहिए ना, वो आपको कार्ड व्यू में देखने को मिलेंगे अलग अलग सेटिंग्स के, जो कि देखने में काफ़ी सही लगता है। उसके बाद ये है अबाउट पेज, जो कि मैंने Oxygen OS जैसा सेट कर रखा है, आप चाहो तो डिफॉल्ट कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे सेक्वार मोड आपको मिल जाता है, होम का आपको अलग अलग लेआउट्स देखने को मिल जाएगा।
जो कि चेंज करने के बाद आप देखो होम का जो लेआउट है वो अब कुछ इस तरीके से हो चुका है। यहाँ पे आपको अबाउट पेज मिलेगा, यहाँ पे फीचर्स मिल जाएंगे, यहाँ पे एडॉन्स मिल जाएंगे और ये हमारा होम सेटिंग जो कि अलग लुक में दिखाई दे रहा है। तो इस तरीके से कई सारे ऑप्शंस आपको मिलते हैं जो कि आप चेंज कर सकते हो। तो फिर से थीम के अंदर आ जाओ, यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा जो कि होम थीम वगैरह है। तो यहाँ से जैसा भी चाहिए ना उस टाइप से आप यहाँ पे रख सकते हो। अभी मैंने Oxygen OS वाला डाला है तो आप देखो Oxygen OS जैसा है जो थोड़ा थोड़ा दिखाई देने लग गया है। तो ऐसे आपको अलग अलग सेटिंग्स देखने को मिलते हैं जो कि आप यहाँ से चेंज कर सकते हो। बाकी यहाँ पे आपको देखने को मिलता है ग्रिड के ऑप्शन है, डैशबोर्ड शेप वगैरह है, यहाँ पे सर्कल का ऑप्शन आपको मिल जाता है, यहाँ पे लेयर बैकग्राउंड आपको मिल जाता है, यूआई स्टाइल आपको देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पे आपको क्लॉक के ऑप्शन है, icon pack, data, wifi signal वगैरह आपको देखने को मिलते हैं चेंज करने का। यहाँ पे जो कि डायलर है ना वो आपको मिलता है, स्विच जो कि बटन होता है ऑन ऑफ का, उसमें आप अलग अलग लुक डाल सकते हो। और यह है इसका थीमिंग वगैरह जो कि कंट्रोल कर सकते हो। यार भर भर के कस्टमाइजेशन दिए गए हैं जो कि ओवरऑल मैंने सारी चीज़ों को दिखा दिया है और बता दिया है। फिर भी अगर मैं हर एक चीज़ को शो करता चलूँ तो बहुत टाइम लगेगा। अब बात करते हैं थोड़े परफॉर्मेंस की कि परफॉर्मेंस कैसा देखने को मिलता है, क्योंकि सारी चीज़ें काफ़ी मज़ेदार यहाँ पे नजर आती है। तो सेटअप को कंप्लीट करने के बाद यहाँ पे आप देखो इतने ही बाय डिफॉल्ट ऐप्स मिलेंगे, बाकी आप जरूरत की चीज़ें डाल सकते हो। अनदर यहाँ पे अनटुटू स्कोर काफ़ी अच्छा देखने को मिला है। प्लस में 100 पे डालने के बाद नॉर्मल सीपीयू टोटल काफ़ी सही है जो कि 1,93,000 मैक्स और मिनिमम 1,74,000 है, जो कि काफ़ी सही लगा। उसके बाद 41 के बाद मॉर्निंग में आता है 41, यानी 0% का बैटरी ड्रॉप जो कि काफ़ी सही है। उसके बाद 37 और फिर से मॉर्निंग में 36, यानी इस बार 1% का। तो भाई यहाँ पे बैटरी ड्रॉप स्टैंड बाय में काफ़ी परफेक्ट है और नॉर्मल बेसिक यूजेज पे भी आपको काफ़ी अच्छा मिलता है। कैमरा हमारा प्रॉपर काम करता है, मुझे कोई दिक्कत नहीं आई और गीकबेंच भी हमारा परफेक्टली काम कर रहा है। और गेमिंग में जैसे कि मैंने कहा ना कि 90 पे अनलॉक कर देता है तो अनलॉक मिल जाता है, तो डिफॉल्ट सेटिंग से आपको थोड़ा बेटर गेमिंग एक्सपीरियंस मिलेगा। चार्जिंग जो कि 19 में 26 जाता है, जो कि ये भी परसेंटेज काफ़ी अच्छा लगा। वॉलपेपर आपको टेलीग्राम पे मिलेगा और डिवाइस हमारा सर्टिफाइड है या नहीं चलिए वो देखते हैं। तो यहाँ पे आपको डिवाइस सर्टिफाइड मिलता है, फोटो स्टोरेज अनलॉक मिल जाता है और हाँ यहाँ पे डायलर जो आपको मिलेगा वो आपको मिलेगा गूगल का, यानी अनाउंसमेंट तो मिलेगा ही मिलेगा। डालना कैसे है तो वही wipe flash format and reboot, बस आपका काम हो जाएगा। और ये मेरे तरफ से हाईली रिकमेंडेड रोम होने वाला है क्योंकि सारी जरूरत की चीज़ें हैं और बाकी एक्स्ट्रा बहुत कुछ है एड ऑन के रूप में जो कि आपको फुल बेनिफिट देने वाला है। बस आपको अच्छे से कस्टमाइजेशन करना आना चाहिए, उसके बाद तो फुल मजे मजे आपको हो जाएंगे और मुझे लगता है कि आपको पसंद भी आया होगा। सो, मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में और वेट करना, इसके रोम के अपडेट थोड़े स्लो हो रहे हैं आजकल, लेकिन हाँ कंटिन्यू आते रहेंगे और जब भी आएंगे मैं वीडियो लेके आता रहूँगा। बस अच्छे अच्छे रोम मिलने चाहिए, अगर बेकार रोम के अपडेट आएंगे तो भाई वीडियो नहीं आएगा, तो आपको लगेगा कि भाई वीडियो नहीं दे रहा, ऐसा नहीं है, वीडियो दूंगा, बस कोई मज़ेदार रोम मिलता रहे मैं आपको देता जाऊँगा, ठीक है। तो सब्सक्राइब कर लेना दोनों को और यार प्लीज़ सपोर्ट के लिए लाइक और शेयर जरूर करें।